जहां पर सनी देओल गदर जैसी मूवी को ब्लॉकबस्टर दे रहे हैं, वहीं पर उनके बेटे राजवीर देओल किसी से कम नहीं है। बॉलीवुड में एक नई मूवी आ रही है, मूवी का नाम है dono. इस मूवी के हीरो सनी देओल के बेटे राजवीर देओल है और इस मूवी की हीरोइन पूनम ढिल्लों की बेटी पालोमा ढिल्लों है। अगर हम इस मूवी में काम करने वाले एक्टर के बारे में बात करें तो इस मूवी के एक्टर राजवीर देओल, पालोमा ढिल्लों, कनिका कपूर, रोहन खुराना, आदित्य नंद है। मूवी में रोमांस, प्यार और रोमांटिक सीन है। अगर इस मूवी की कहानी की बात की जाए तो इस मूवी में राजवीर और पालोमा दोस्त हैं। राजवीर को पालोमा से प्यार हो जाता है, पर पालोमा को राजवीर से प्यार नहीं होता है। पालोमा किसी दूसरे लड़के से प्यार करती है। पालोमा पढ़ाई के लिए शहर चली जाती है। कुछ साल बाद पालोमा की शादी पड़ जाती है। जब राजवीर को पता चलता है उसके शादी के बारे में तो उसे बहुत दुख होता है। पालोमा कहती है, अगर तुम मेरे शादी में नहीं आओगे तो मैं शादी नहीं करूंगी। राजवीर को मजबूरन शादी में जाना पड़ता है। उसे वहां पर एक लड़की से मुलाकात होता है जो कि कनिका कपूर रहती है। वहां पर शादी में बात करते करते एक दूसरे के दोस्त बन जाते हैं। कनिका कपूर राजवीर से प्यार करने लगती है, पर राजवीर केवल पालोमा से प्यार करता है। एक बार राजवीर अपने मित्र से फोन पर बात कर रहा होता है। वह अपने मित्र से कहता है कि मैं पालोमा से दस साल से प्यार कर रहा हूँ और यह बात पालोमा को नहीं पता था। उसका मित्र उसे बहुत समझाता है कि वह जाकर पालोमा से बात करे और अपने प्यार का इजहार करे, पर वह सोचता है कि पालोमा उसे कहीं न गलत समझ ले, इसलिए वह डरता था। यह सारी बात कनिका सुन लेती है और राजवीर को गलत समझ बैठती है। कनिका सोचती है कि राजवीर पालोमा की शादी को तोड़वाने के लिए आया है। राजवीर अपनी पूरी कहानी कनिका को बताता है। यह बात पालोमा सुन लेती है। फिर राजवीर और पालोमा दूसरों एक हो जाते हैं। पर कहीं ना कहीं देखा जाए तो सच्चा प्यार करने वाले एक दूसरे से कभी अलग नहीं होते हैं। गाइस, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।